हेलो स्टूडेंट, तो आज हम फिर से एक और नया टॉपिक लेकर के आए हैं जो कि है हमारा dualspace. ये जो हमारा टॉपिक है, ये हमारा टॉपिक है functionalanalysis का ही, जो हमारा अभी तक चल रहा है। जितने भी अभी तक मैंने सारे टॉपिक कराए हैं उसी में से उसका आगे का ये एक टॉपिक है, ठीक है। तो इसमें क्या है, एक तो मैं आज इसकी definition बताने वाला हूँ कि इसकी definition क्या होती है, और नंबर टू पॉइंट मैं इसमें क्या एक theorem बताने वाला हूँ जो कि इंपॉर्टेंट theorem है और एग्जाम में आती रहती है, ठीक है। तो मैं इसमें एक definition बताऊँगा और एक theorem बताऊँगा, ठीक है। तो इसमें क्या है, इसकी definition को समझने से पहले आपको पता होना चाहिए कि हमारे Normed Space क्या होते हैं, क्योंकि इसकी definition में Normed Space का यूज़ किया जाएगा। और आपको पता होना चाहिए कि बाउंडेड लीनियर फंक्शनल क्या होते हैं, ठीक है। तो उसके बारे में पता होना चाहिए। अब इन दोनों को अगर आपको पता है तो ठीक है, अगर आपको नहीं पता कि ये क्या होते हैं तो इसका लिंक क्या है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा इन, इनकी वीडियोस का, वो मैंने पहले से ही अपलोड कर रखी है, आप वहाँ से जाकर इसको देख सकते हैं, ठीक है। हम इसकी दे, देखते हैं definition को। तो definition क्या है कि let X be a normed space. हमारा एक्स क्या एक Normed Space है, ठीक है। जब भी मैंने कहा कि पहले इसे देख लेना आप, ठीक है। तो लेट हमारे पास एक्स क्या है, capital X be a normed space, then तब the set of all bounded linear functional, तब जो सेट होगा, सही है, सेट होगा किसका, ऑल बाउंडेड लीनियर फंक्शनल, ठीक है, जो भी इनका सेट होगा ऑन एक्स के ऊपर, ठीक है, ऑन एक्स के ऊपर यानी कि Normed Space के ऊपर जो भी हमारा सेट होगा ऑल बाउंडेड लीनियर फंक्शनल का, उसी को ही हम क्या बोलेंगे, which is called, उसी को ही बोलेंगे हम क्या, डुअल स्पेसेस, ठीक है, dual स्पेसेस बोलेंगे। वो भी किसकी, जो भी हमने यहाँ पर एक्स ले रखा है, यानी कि एक्स क्या है, जो भी हमने Normed Space ले रखा है उसकी क्या होगी, ये dualspace होगी, ठीक है, क्योंकि हमने ऑन एक्स के ऊपर ही निकाला है जो भी हमारा Normed Space था, और जो उसकी डुअल स्पेसेस यानी कि उसको क्या बोलेंगे, which is called the dual spaces of X की। और इसको हम डोनेट करते हैं बाय किसके द्वारा, एक्स डैश के द्वारा, ठीक है, एक्स, एक्स ऊपर आ जाएगा यहाँ पर डैश। तो इसकी definition क्या हो गई, लेट एक्स ले लेंगे, बी आपको Normed Space, कोई भी Normed Space, then जो भी हमारा set of all bounded linear functional का होगा ऑन एक्स के ऊपर, यानी कि जो भी हम Normed Space लेंगे उसको हम बोलेंगे क्या, which is called the dual space of X, उस Normed Space की dualspace वो होगी, ठीक है। और उसको हम डोनेट करते हैं बाय किसके द्वारा, एक्स डैश के द्वारा, ठीक है। अब ये जो हमने लिखा है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, तो इसमें क्या है, हम Normed Space की जो हम यहाँ पर Normed Space है, अगर हम उसके साथ क्या निकालें, नॉर्म को निकालें, सही है, a norm, a normed space with norm के साथ अगर उसको हम क्या करें, डिफाइन करें, तो वो लिखा है, ठीक है। तो ये हमारे क्या है, constitutes a normed space with norm defined by, उसको डिफाइन कर सकते हैं हम, कैसे डिफाइन कर सकते हैं किसी नॉर्म को, नॉर्म को normed space with norm, normed space को डिफाइन करना है विथ नॉर्म के साथ में, तो वो क्या होता है, नॉर्म ऑफ नॉर्म, नॉर्म ले लेंगे, नॉर्म एफ बराबर होगा सुप्रीम, किसके बराबर होगा, हमारा में आ जाएगा F x upon norm of x के, ठीक है। फिर उसके बाद जो यहाँ पर स्मॉल एक्स है वो बिलोंग्स करेगा किसमें, कैपिटल एक्स में, और जो स्मॉल एक्स होगा वो बराबर नहीं होगा इसके जीरो के। फिर नेक्स्ट लाइन में लिखेंगे आगे, जब इसे हम सॉल्व करेंगे, जब लिखेंगे तो हमारा यहाँ पर आ जाएगा नॉर्म ऑफ एफ बराबर होगा सुप्रीम, यहाँ पर आ जाएगा मोड में एफ एक्स, और जो हमारा नॉर्म ऑफ एक्स का मान होगा वो क्या होगा, वन होगा, ठीक है, इसलिए यहाँ पर ये वैल्यू हट जाएगी, ठीक है। तो हम इसे जो हमारा कोई भी Normed Space हो और उसको हमें लिखना हो किसके साथ, नॉर्म के साथ, तो वो इस तरीके से लिख सकते हैं। definition मैंने बता दी इसकी कि अगर कोई भी Normed Space होगा हमारे पास एक्स, तो उसमें जो भी हमारा set of all bounded linear functional होंगे ऑन एक्स के, ठीक है, बाउंडेड होने चाहिए ऑन एक्स के ऊपर, तो उसे क्या बोलेंगे हम, dual spaces ऑफ एक्स। उसकी, उस Normed Space की क्या बोलेंगे हम, dual स्पेसेस, और उसको डोनेट करेंगे हम एक्स डैश से, ठीक है। तो ये हमारा कैपिटल एक्स डैश से, ये था हमारा dualspace की definition, ठीक है। अब मैं आपको इसकी जो theorem है वो दिखाने वाला हूँ, जो कि इंपॉर्टेंट theorem है और ये एग्जाम में आती रहती है, ठीक है। अब हमें क्या है, हमें इसके लिए Banach Space का पता होना चाहिए कि Banach Space क्या कहते हैं। उसका लिंक भी मैं क्या है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, क्योंकि हमें इसको क्या है Banach Space ही प्रूफ करना है, ठीक है। इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि Banach Space हमारा क्या होता है। तो मैं इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाकर वीडियो को चेक कर लेना पहले, ठीक है। तो आपको क्या है ये theorem बहुत आसानी से समझ में आ जाएगी। इसमें क्या है, कोई हमारे पास क्या है, the dual spaces X dash of a normed space, किसी भी Normed Space एक्स की कोई dualspace दे रखी है हमें क्या, एक्स डैश, वो क्या होती है, एक Banach Space होती है, हमें क्या है प्रूफ करना है, ठीक है। किसी भी Normed Space की कोई भी क्या दे रखी है, आ, कोई भी मतलब हमें dualspace दे रखी है एक्स डैश, वो क्या होती है, Banach Space होती है, वो हमें प्रूफ करना है। इसके लिए हमें नॉर्म, Normed Space तो आ, मैं पहले से ही यहाँ बता दिया था कि इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में ही है और इसका मैं दे दूंगा, जहाँ से आप क्या है डिस्क्रिप्शन में जाकर आप वीडियोस को पहले देख लें, क्योंकि क्या है उससे theorem बहुत ईजी हो जाएगी, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट theorem है, जो ये एग्जाम में आती रहती है, ठीक है। तो इस, इस theorem पर क्या है, नेक्स्ट वीडियो में अपलोड कर दूंगा, ठीक है। इसमें खाली मैंने बता दिया कि ये theorem इंपॉर्टेंट है, और जो इस theorem का जब मैं इस वीडियो को अपलोड कर दूंगा तो उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इस theorem का लिंक भी दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप इस theorem को भी कर लेना, ठीक है। तो अब इस वीडियो में क्या था कि मैंने यहाँ definition भी बता दी dualspace की, और जो हमारे theorem थी वो मैंने इसमें बता दी, ठीक है। तो अब क्या है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और इसी तरीके के और भी टॉपिक्स आप चाहते हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है अगर मैं आगे जितनी वीडियो अपलोड करूँगा उसकी नोटिफिकेशन क्या है आपको सबसे पहले मिल सके। और क्या है, अगर आपको इसी तरीके के और भी टॉपिक्स चाहिए हो functionalanalysis के, क्योंकि ये msc fourth sem का ही है, अगर आपको टॉपिक और चाहिए हो, इसकी जो प्लेलिस्ट है मैंने पहले से ही बना रखी है, उसका लिंक क्या है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर वीडियोस को देख लेना। जो भी आपके टॉपिक हो या इंपॉर्टेंट theorem हो, मैंने सारी की सारी करा रखी है, ठीक है। तो अब क्या है, हम न्यू वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं इस theorem के साथ में। अगर आपको मतलब कोई टॉपिक चाहिए हो, ठीक है, जो आपको नहीं मिल रहा हो, तो वो भी आप क्या है कमेंट बॉक्स में उसको बता दें कि क्या टॉपिक है, मैं उस टॉपिक पर भी वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो तब तक क्या है आप वीडियो को वॉच करें, मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में।